इरान बना रहा है परमाणू बम एक नई दो नई बलकि तीन तीन परमाणू बम बनाने की तैयारी में इरान है और इस बात की तस्दीक कर रही है अमेरिका की खुफिया रिपोर्ट अमेरिका की तरफ से बात सामने आई है कि इतने बड़े उरेनियम का जखीरा इरान की तरफ से एक अच्छा किया गया है जिससे तीन तीन परमाणू बम बनाए जा सकते हैं आपकी जानकारी के लिए बना दे कि इरान अभी फिलाल परमाणू संपन देशों के लिस्ट में शामिल नहीं है मतलब एक भी परमाणू बम इरान के पास फिलाल नहीं है लेकिन कहा यही जा रहा है कि बहुत जल्द परमाणू संपनता वाले देशों के लिस्ट में इरान का नाम भी शामिल होने बाला है इरान बैसे भी इस वक्त बोखलाया हुआ यह जो परमाणू बम इरान की तरफ से बनाय जा रहा है खबरें यही हैं कि इसका इस्तेमाल वो इस्टरेल के ऊपर करने बाला है हाल के दिनों में हमने देखा किस तरह से इसरेल ने इरान के दूतावास के उपर हमला किया था जिसमें जो इरान के अधिकारी थे उनकी भी मौत हुई थी कुछ आम नागरिकों की भी मौत हुई थी और उस वक्त ही एरान की तरफ से इसरेल को ही चिताया गया था कि जो गलती तुमने की है जो हिमाकत तुमने की है उसका खामियाजा भी तुम्हें भुगतना पड़ेगा और अब वैसी तस्वीर फिलाल सामने आती हुई दिखाई दे रही है क्योंकि अमेरिका के खूफिया र या फिर वो तमाम नियमों का जो परमानू संधिया होती है उनका पालन करने बाले होने चाहिए लेकिन जिस तरह से इरान इसरेल को फिलाल धमकी देता हुई दिखाई दे रहा है ये कहता हुई दिखाई दे रहा है कि जो गलती तुमने किये उसका खामियाजा भुगतना प सिर्फ अमेरिका के लिए बलकि पूरे विश्व के लिए क्योंकि दो देशों की जंग अभी जहलने की स्थिती में विश्व नहीं है और इसका परड़ाम हर किसी को भुगतना पड़ेगा इसलिए अमेरिका की भी टेंशन अभी फिलाल बढ़ी हुई है देखे खबरे ऐसी आ वो हमला करवा सकता है इसके पीछे की दो वज़े थी पहला सीधा युद में इरान पढ़ना नहीं चाहता था अगर डारेक्ट अटैक वो कर देगा इस्रेल के उपर तो फिर उसकी भी जान पर बनाएगी और दूसरी बात ये थी कि इरान confident नहीं था कि मैं इस्रेल पर अग परमाणू बनाने की सुग्व का हट शुरू हो चुकी है अब जबकि अमेरिका की खूफिया रिपोर्ट्स ये दावा कर रही है कि इरान परमाणू बंबनाने की दिशा में आगे बढ़ चुका है तो यह हम सब के लिए घातक है हाला कि एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि जितन परमाणू बंबनाने के लिए इतना रौ मेटीरियल और इतना यूरेनियम एकठा कर चुका है इरान परमाणू